कि जब कभी ऐसी स्थिति आती जब कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आपको कुछ दिन, पाँच दिन, दस दिन तक थोड़ा रेस्ट करना चाहिए, थोड़ा सोचना चाहिए, क्योंकि अभी जैसे जल्दबाजी में ये कुछ हुआ ना तो इन चीज़ों को झेलने के लिए अभी आप रेडी नहीं थे मेंटली, तो मेंटली बिल्कुल प्रिपेयर नहीं थे और अचानक से सब ये चीज़ें हुई तो अब आपको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि करना क्या है। आप देखना कि कुछ दिन बीत जाएंगे ना, एक सप्ताह भर, तब आपको धीरे धीरे चीज़ें अपने आप ही आ, समझ में आ जाएगी कि अब आपको क्या करना। और थोड़ा कम से कम आप है वो पाँच सात दिन तक आराम से जिस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसको करते रहिए आप। पाँच सात दिन में आपको स्वतः ही समझ में आ जाएगा कि मुझे क्या करना है, और जिस दिन समझ में आ जाएगा उस दिन आप निर्णय ले लेना। ऐसी जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हो, फर्स्ट ग्रेड की कर रहे हो तो फर्स्ट ग्रेड की जारी रखें, उसी गति से जारी रखें। एक घंटा भी खराब होता है बेटा वापस कभी नहीं आएगा वो पीरियड। अध्यापक की कर रहे हैं करते रहिए, सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं करते रहिए, और दस पंद्रह दिन के अंदर आपको चीज़ें सारी समझ में आ जाएगी। बाकी अगर आप बहुत ज़्यादा विचलित होंगे, बहुत ज़्यादा उद्वेलित होंगे, बहुत ज़्यादा अगर आप परेशान होंगे तो फ़ायदा कुछ भी नहीं है, सिवाय आपका समय ख़राब होगा। आप ओवर थिंकिंग करेंगे, ओवर थिंकिंग करोगे, समय ख़राब होगा तो फ्रस्ट्रेशन आएगी, फ्रस्ट्रेशन आएगी तो इरिटेशन होगी, इरिटेशन होगी तो आप कुछ भी कर नहीं पाएंगे और एक नेगेटिव पर्सन बन के रह जाएंगे। इससे अच्छा ये है कि आप शांति से जैसा जो चल रहा है उसको चलते रहने दें, बस बहुत ज़्यादा मत छोड़ें आप उसको, छोड़ो। आप आप इन चीज़ों से दूर हो जाइए, जितने भी आर्टिकल पोस्ट वगैरह बस पढ़ते जाइए, जो है वो नियति में है, वो नसीब में जो है वो मिल के रहेगा, बस पढ़ते जाइए।